Hello guys, welcome back to my channel. आज का डीआईवाई बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज मैं बना रही हूँ लड्डू के डब्बे से लड्डू गोपाल जी के लिए प्यारा सा जन्माष्टमी के लिए झूला। तो देख सकते हैं इस तरीके से मैंने डब्बे के चारों तरफ देखिए इस तरीके से काट लिया था। तो कपड़े को काट करके इस तरीके से मैंने इसे कवर कर लिया। देख सकते हैं आप, आप भी किसी कलर के भी कपड़े को इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। देख सकते हैं आप, इसमें मैंने लकड़ी का एक्चुअली ये देखिए ये तो मिठाई के डब्बे का है, बट ये एकदम से ख़राब ना हो इस वजह से मैं इसमें लकड़ी का यूज़ करी जिससे ये मजबूत रहे और मैं इसमें झूला डालूँ और कान्हा जी को रखूँ तो ये गिरे ना, इस तरह इसलिए मैं इसको देखिए मजबूती से लकड़ी मैंने यूज़ की है। इसकी चारों तरफ इसका पूरा फ्रेम मैंने लकड़ी से बना लिया इस तरीके से। और ये देखिए मैं लड्डू गोपाल जी के लिए इस तरीके से मैंने ले ली एक टोकरी, और ये टोकरी भी मैंने हाथ से ही घर पे ही बनाई है, खुद से बनाई हुई है। देख सकते हैं ये एक्चुअली पीरूल की टोकरी थी तो मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ प्यारा सा कान्हा जी के लिए झूला बनाने के लिए। देख सकते हैं टोकरी को मैंने इस तरीके से डेकोर किया। देख सकते हैं आप इस तरीके से मैंने लेस ली और लेस को इस तरीके से चारों तरफ इस तरीके से आप इसको लगा लें। देख सकते हैं आप, ये देखिए इस तरीके से मैं इसको पूरे कवर कर चुकी हूँ अच्छे से। और अब मैं इसको भी लेस से कवर कर लूँगी इस तरीके से। आप देख सकते हैं, आप चाहें तो इसे वैसे फोल्ड भी कर सकते हो लेस से, बट मेरे पास लेस काफ़ी चौड़ी थी तो मैंने इस तरीके से कट करके इसको चारों तरफ इसके इस तरीके से लगा लिया। प्यारा सुंदर सा झूला मैं घर पर ही रेडी कर लिया है मैंने अपने कान्हा जी के लिए। देख सकते हैं इस तरीके से कुछ मैंने मेरे पास फ्लावर्स पड़े हुए थे तो मैं इन फ्लावर का यूज़ कर रही हूँ। इस तरीके से आप देख सकते हैं कान्हा जी के झूले को डेकोर करने के लिए देख सकते हैं आप। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें मेरे चैनल को। देख सकते हैं ऐसे ही नए नए डीआईवाई मैं लेके आते रहूँगी आप लोगों के लिए। इस तरीके से झूला बन करके रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं इस तरीके से। अब मैंने इसको इसमें जॉइंट कर लेना है इस तरीके से, देख सकते हैं आप। अब मैं इसके ऊपर इसको थोड़ा बहुत और मैं इसमें कुछ फ्लावर्स लगाती हूँ। देख सकते हैं पहले इसे मैं अच्छे से जॉइंट कर लूँ। अच्छे से जॉइंट करने के बाद देख सकते हैं इस तरीके से इसे हम अच्छे से जॉइंट कर लेंगे। ये देख सकते हैं आप। और ये बन करके मेरा झूला रेडी हो चुका है।